हमारे गेम के अंदर town hall 16 आने वाला है और जैसे हर टाउन हॉल के ऊपर हम लोगों को कोई ना कोई नई चीज मिलती है, town hall 16 के ऊपर भी दो ब्रांड new defences मिलने वाले हैं। पहला है ricochet cannon और दूसरा है multi archer tower. ये दोनों डिफेंसेस सिर्फ और सिर्फ एक्सक्लूसिवली town hall 16 पे ही अवेलेबल होंगे। ये तो बस शुरुआत है town hall 16 sneak peek की, और भी बहुत खतरनाक चीजें आने वाली है जो आपका दिमाग घुमा के रख देगी। तो सब्सक्राइब करना ताकि कोई भी चीज मिस ना करो। और ये डिफेंसेस की हिंट सुपरसेल ने पहले ही अपने हैमर जैम वाली वीडियो के अंदर बताया था, जहां पे दो आर्चर टावर मिक्स होके एक बड़ा वाला आर्चर टावर बनता है। तो बेसिकली दो डिफेंसेस को मर्ज करके एक डिफेंस बनाया जा रहा है। मैक्सिमम आप लोग दो multi archer tower बना सकते हो और दो ricochet cannon बना सकते हो town hall 16 के ऊपर। अगर आपको multi archer tower लगाना है तो शॉप के अंदर जाना पड़ेगा, शॉप से आपको multi archer tower खरीदना पड़ेगा और वहां से आपके जो दो आर्चर टावर से वो दो आर्चर टावर्स कंबाइन हो जाएंगे और बन जाएगा एक बड़ा multi archer tower. और ये जो बड़ा multi archer tower बनेगा ये बड़ा खतरनाक रहने वाला है। इतना खतरनाक बन जाएगा कि जो दो नॉर्मल आर्चर टावर से उन दोनों को हिट पॉइंट मिला के भी ज्यादा हिट पॉइंट रहेगा और दोनों का डैमेज मिला के भी ज्यादा डैमेज रहेगा। अगर हम लोग नॉर्मल लेवल 21 आर्चर टावर की बात करेंगे, 1800 का हिट पॉइंट है और 145 का डैमेज पर सेकेंड है। और वहीं पे multi archer tower level 2 की बात करेंगे तो ये हो जाता है गाइस 5200 हिट पॉइंट, मतलब दो आर्चर टावर से भी ज्यादा हिट पॉइंट हो गया और डैमेज पर सेकंड 120। सुमित ये तो कम है डैमेज पर सेकंड, नहीं, इसके नंबर ऑफ टारगेट्स है भाई साहब, 3 नंबर ऑफ टारगेट्स है। जैसे मल्टी इन्फिर्नो मल्टीपल ट्रुप्स को टारगेट करता है, टाउन हॉल का जो गीगा इन्फिर्नो है वो भी मल्टीपल ट्रुप्स को टारगेट करता है, वैसे ही ये multi archer tower 3-3 troops को टारगेट करेगा एक साथ। लेकिन अगर वहीं पे सिर्फ एक सिंगल ट्रुप रहेगा तो वो जो 3 आर्चर्स बैठी है ऊपर वो तीनों की तीनों एक ही ट्रुप को मारेगी, और अगर सिर्फ दो ट्रुप्स रहे तो एक टारगेट को दो बार शॉट मारा जाएगा आर्चर के द्वारा। नॉर्मल आर्चर टावर और multi archer tower कंपैरिजन के लिए ये वाली वीडियो देख लो। multi archer tower हम लोगों ने यहाँ पे दो लिए हैं और यहाँ पे इनके ऊपर हम लोगों ने 6 हॉग राइडर्स को डिप्लॉय करा है। भाई 6 हॉग राइडर मिला के भी, 6 हॉग राइडर मिला के भी दो multi archer tower को टेक डाउन नहीं कर पाते। यहाँ पे काफी पावरफुल है क्योंकि हिट पॉइंट उनका ज्यादा है और डैमेज भी मल्टीपल है। तो 6 हॉग राइडर डाले थे और 2 multi archer tower है, मतलब 6-6 टारगेट्स होंगे, समझ रहे हो। लेकिन वहीं पे अगर हम लोग नॉर्मल 4 आर्चर टावर्स यूज करते हैं और उनके ऊपर 6 हॉग राइडर्स को यूज करते हैं तो इजी पीजी एकदम आराम से वो 6 के 6 हॉग राइडर्स चारों के चारों आर्चर टावर्स को खत्म करके अगले डिफेंसेस की तरफ निकल जाते हैं। सेम चीज एयर ट्रुप्स के लिए भी है। यहाँ पे हम लोगों ने वापस 6 बलून्स डाले थे, 6 के 6 बलून्स को सिर्फ 2 multi archer tower 6 के 6 बलून्स को एक साथ मार रहे हैं, मतलब समझ रहे हो इसका 6 अलग अलग डिफेंसेस नहीं है, सिर्फ 2 ही multi archer tower है। लेकिन 2 ही multi archer tower के ऊपर से जो 3 आर्चर ऊपर बैठी है ना, 3 आर्चर 3 अलग अलग ट्रुप्स को टारगेट कर रही है। तो दोनों multi archer tower मिला के 6 आर्चर्स हो गए टोटल, और वो 6 के 6 आर्चर टावर 6 अलग अलग ट्रुप्स को टारगेट कर रहे हैं। 6 के 6 बलून्स यहाँ पे टेक डाउन नहीं कर पाए दो multi archer towers को। लेकिन वहीं पे जब हम लोगों ने चार नॉर्मल आर्चर टावर्स यूज करे और उनके ऊपर जब हम लोगों ने 6 बलून्स डिप्लॉय करे तो इजी पीजी तरीके से वो बलून्स ने टेक डाउन कर लिया चारों के चारों आर्चर टावर्स को, और ऊपर से बलून्स बच भी गए। तो ये जो multi archer tower है वो बहुत ज्यादा पावरफुल है, क्योंकि दो कंबाइंड आर्चर टावर से भी ज्यादा हिट पॉइंट है, ज्यादा डैमेज पर सेकंड है। ये तो multi archer tower की बात हो गई। उसी के साथ ricochet cannon भी हम लोगों को मिलने वाला है, सेम जैसा आर्चर टावर के साथ था सेम टू सेम हाल इसके साथ भी है। दो कैनन्स को मर्ज करो, एक बड़ा वाला ricochet cannon बनेगा, लेकिन उसी के साथ जो डैमेज और हिट पॉइंट है भाई यहाँ पे अलग लेवल कर दिया सुपरसेल ने। जो नॉर्मल लेवल 21 का कैनन है उसका डैमेज पर सेकंड देखो 160 है सिर्फ, और हिट पॉइंट है 2250। लेकिन वहीं पे ricochet cannon का हिट पॉइंट देखो 5700 और डैमेज पर सेकंड 390। वैसे एक फैक्ट की बात बताऊं, ये जो ricochet cannon है ना, इसका हिट पॉइंट और डैमेज पर सेकंड दोनों भी स्कैटर शॉट से भी ज्यादा है और जो मैक्स लेवल का एक्सबो है उससे भी ज्यादा है। वैसे देखा जाए तो ये सिंगल टारगेट डिफेंस ही है, लेकिन आजू बाजू में अगर कोई ट्रुप रहा तो उसको जाके भी मारेगा उसका गोला। देखो भाई नॉर्मल कैनन के साथ ये ricochet cannon का कंपेयर करके कोई फायदा नहीं होने वाला, आपको पता है कितना पावरफुल है। इसको हम लोग कंपेयर करेंगे एक्सबो के साथ और मैक्स लेवल के स्कैटर शॉट के साथ। ग्राउंड एक्सबो मैक्स लेवल का versus ricochet cannon max level का, हिट पॉइंट भी ज्यादा है ricochet cannon का और डैमेज पर सेकंड भी ज्यादा है। तो यहाँ पे देख लो दो सुपर जायंट्स मैक्स लेवल के हम लोगों ने इस्तेमाल करे हैं। सबसे पहले देखो भाई ricochet cannon ने टेक डाउन कर लिया यहाँ पे देख रहे हो, और उसके बाद भाई काफी टाइम लिया एक्सबो ने टेक डाउन करने के लिए। स्कैटर शॉट के साथ भी कंपेयर करके देख लो भाई साहब, स्कैटर शॉट के मुकाबले तो भाई कितना जल्दी जल्दी टेक डाउन कर रहा है। और अच्छी बात यह है स्कैटर शॉट की कि वो स्प्लैश डैमेज है, और एक्सबो की भी अपनी खास बात है, वो एज अ ग्राउंड एक्सबो भी यूज कर सकते हो या फिर ग्राउंड प्लस एयर भी यूज कर सकते हो। लेकिन ये जो ricochet cannon है ये सबसे पावरफुल अब तक का ग्राउंड टारगेटिंग डिफेंस है। बाकी तो मोनोलिथ भी है, सिंगल इन्फिर्नो ईगल है, पर वो तो दोनों को टारगेट करते हैं ना, ऊपर वाले को भी नीचे वाले को भी। तो ये दो ब्रांड new defences हम लोगों को town hall 16 के ऊपर एक्सक्लूसिवली मिलने वाले हैं। तो ये कितने डिफेंसेस हम लोग लगा सकते हैं? मैक्सिमम दो multi archer tower आप लोग लगा पाओगे और मैक्सिमम दो ricochet cannon आप लोग लगा पाओगे। एक बार अगर आपने मर्ज कर दिया तो वो वापस अनमर्ज नहीं होंगे, समझ रहे हो? जैसे हम लोग एक बार टाउन हॉल अपग्रेड करते हैं तो उसको डिग्रेड नहीं कर सकते, वैसे ही एक बार डिफेंसेस को मर्ज कर दिया तो वापस अनमर्ज आप लोग नहीं कर सकते उसको। आपको क्या लगता है merge defenses यूज करना सही रहेगा या फिर नॉर्मल डिफेंसेस यूज करना सही रहेगा? कमेंट करके बताओ। बस इतना ही नहीं, और भी बहुत सारी चीजें आने वाली है town hall 16 के ऊपर। ये तो स्नीक पीक 2 है, अभी और स्नीक पीक्स बचे हैं, तो उसके लिए सब्सक्राइब करना। कुछ चीजें तो ऐसी है जो आपका माइंड ब्लो कर देगी भाई, मजा आ जाएगा। तो सब्सक्राइब करना आने वाले स्नीक पिक्स के लिए। आज के लिए तो फिलहाल इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
ഇവിടൊരു ചാകരയും വേലകളിയും ഒത്തുവന്നപ്പോൾ ചിലരുടെ തോർത്തു കീറിപ്പോയ കാര്യം.